आप सभी को नमस्कार, मेरा नाम मनोज पांडे और आप देख रहे हैं EV Hindi. दोस्तों, पिछले काफ़ी समय में हमने कई इलेक्ट्रिक स्कूटर्स में आग लगते देखा, लेकिन हमने कभी ये नहीं सोचा था कि किसी दिन इलेक्ट्रिक कार में भी आग लगेगी, वो भी उस इलेक्ट्रिक कार में जो कि भारत में सबसे ज़्यादा पसंद की जाने वाली इलेक्ट्रिक कार है, टाटा नेक्सॉन। जी हाँ, ये वही इलेक्ट्रिक कार है दोस्तों जो पिछले साल सबसे ज़्यादा सेल की गई इलेक्ट्रिक कार थी और टाटा वो कंपनी है जिस सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रिक कार सेल करता है भारत में। अब इस सबसे बड़ी कंपनी की सबसे बड़ी इलेक्ट्रिक कार में ही आज आग लगने की घटना सामने आई है। ये घटना दोस्तों मुंबई के वसई वेस्ट में पंचवटी होटल के सामने हुई, जहां एक टाटा नेक्सॉन धू-धू कर कर जलने लगी। खबरों की माने तो गाड़ी के ओनर ने अपनी टाटा नेक्सॉन को अपने ऑफिस में एक नॉर्मल स्लो चार्जर की मदद से चार्ज किया था, जिसके बाद जब उन्होंने इस इलेक्ट्रिक कार को करीब पाँच किलोमीटर चलाया तो उन्हें कार में से कुछ अजीब आवाज़ें आने लगी और वार्निंग सिग्नल्स मिलने लगे, जिसके तुरंत बाद वो अपनी कार से बाहर निकल आए और अचानक उनकी कार ने आग पकड़ ली, जिसके बाद उनकी आंखों के सामने उनकी टाटा नेक्सॉन इलेक्ट्रिक कार धूं-धूं कर कर जलने लगी। अब कुछ प्रीलिमिनरी रिपोर्ट्स में माना जा रहा है कि शॉर्ट सर्किट इस आग के पीछे का एक कारण हो सकता है। जैसा कि आप वीडियो में भी देख पा रहे होंगे कि किस तरह से फायर फाइटर इस आग को बुझाने की कोशिश कर रहे हैं। इस आग लगने की घटना के बाद कंपनी की तरफ से कहा गया है कि इसके ऊपर एक डिटेल इन्वेस्टिगेशन की जाएगी ताकि इस तरह से टाटा नेक्सॉन में अचानक आग लगने के पीछे का कारण पता लगाया जा सके और उसके बाद कंपनी के द्वारा एक डिटेल रिस्पांस अपने कंज्यूमर तक शेयर भी किया जाएगा। इलेक्ट्रिक कार में ये ऐसा पहली बार हुआ है, खासकर टाटा के साथ, जिनके तीस हज़ार से भी ज़्यादा इलेक्ट्रिक व्हीकल्स ने बीते चार सालों में सौ मिलियन से भी ज़्यादा किलोमीटर की यात्रा कर ली है बिना किसी परेशानी के। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि हमने इलेक्ट्रिक स्कूटर्स में आग लगने की घटनाएं तो बहुत देखी, लेकिन हमने शायद ही कभी सोचा होगा कि एक इलेक्ट्रिक कार में भी आग लगेगी, वो भी उस इलेक्ट्रिक कार में जिस पे सबसे ज़्यादा भारतीय लोगों को उनका विश्वास रहा है। ये वही टाटा नेक्सॉन है दोस्तों जो हर महीने ढाई हज़ार से तीन हज़ार सेल किया करती थी और आज कंपनी की इस एक इलेक्ट्रिक कार में आग लगने की घटना सामने आई है। इस पर आपके क्या विचार है दोस्तों, आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। आपको क्या लगता है कि इस आग लगने के पीछे का क्या कारण हो सकता है, आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और क्या इस घटना से लोगों का विश्वास टाटा जैसे ब्रांड पर कम हो जाएगा, आप वह भी हमें ज़रूर बताएं। और वीडियो अगर आप यहाँ तक देख चुके हैं तो कृपया नीचे दिख रहे सब्सक्राइब बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि ऐसे ही EV संबंधित जानकारियाँ हम आप तक पहुँचाते रहें और अपना कर्तव्य पूरा करें। अब मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए गो ग्रीन गो इलेक्ट्रिक।